आजकल सभी लोग खुश्बुधार पर्फ्यूम लगाने का शौक रखते हैं। इस शौक को पूरा करने के लिए एक से एक महंगे और ब्रांडे पर्फ्यूम खरीतने हैं। अगर आपको पर्फ्यूम से कहीं ज्यादा इत्र पसंद है तो आपको जैपूर के एक छोटी से दुकान में नैच्रोल तरीके से तैयार किये गए इत्र की कई वराइटी मिल जाएगी। प्रुबे किलो, पाइटलाग रुबे किलो के इसाब से चानव होता है। अगरत है तो उनकी दिमांड खुष्टू से खैली है। और बहुत तरह के इत्र आते हैं इसमें। हम जैपुल के राजगंदी हैं। जादाजी, पिताजी और मैं टी स्रीविडी है। यह सब फूलों से बनते हैं। सिंटेटिक कोई नहीं है। सिंटेटिक भी आते हैं। इसमें बहुत तरह के इत्र हैं। जुलाब है, केवडा है, खस है, हीना है, मुशकंबर है, शमामा है, केसर है, कस्तूरी है, मिट्टी है। और पर्शुम भी हम लोग बनाते हैं। हमारी पर्शुम की जो लास्टिंग है, जैपूर की इस छोटी सी दुकान के इत्र की बस एक बूंद ही, कई दिनों तक ताजगी का एहसास दिलाने के लिए काफी है। यहां के इत्रों के डिमांड इस खदर है, कि अब तक जैपूर के राज परिवार इसे मंगवाते हैं। देवी इलाल विजयवर्गिय ने इत्र बनाने की इस कला को अपने बेटे राधे शाम को सिखाया और अब उनकी तीसरी पीड़ी के उनके पोते संजु विजयवर्गिय इत्र बनाते हैं। अपने दादा जी की विरासत को आगे बढ़ा रहे संजु विजयवर्गिय बताते हैं। ऐसे दिया राधे भी विरासतान दर टूरे इंडिया में भी मेरा इत्र जाता है। तो अब आर्यपर के लोग भी आते हैं। जिसको पसंदा जातों वो दुबारा मंगवाता है। तो मैंने पिंचार्ग को भी दिया है और गिरिश के प्रदान मंत्र को भी दिया है। पुराने है तो लोग बाग एक बार ले जाते हैं तो यह नहीं है कि दुबारा नहीं आते में पर दुबारा भी आते हैं